प्रेस्ट बेल आइकन आप इपाच्छाला चैनल और नेवर मिस्ट अनदर अदर अपडेट आप देखेंगे और आप पुई तरीके से भी नोटिस करने के कोशिश करेंगे थर्ष्री एक्टिविटी के अंदर कितने टाइप देखेंगे के लोग जो होते हैं आपको इंगेज होने की कोशिश करते हुए मिलेंगे या कौन सी कंट्री थर्ष्री एक्टिविटी के अंदर आपको मिलेगी मिलेगी आप इन नोटिस करेंगे कैट ट्रिएंगे ज मिलेगी मिलेगी मिलेगें यह जो फोकस करते हैं एगजमपल आप देख सकते हैं यू अई यूएस से तो उसका एक बात कारण सिर्फ से की हो सकता है कि यहां पर इन इलाकों के अंदर अग्री कल्चर बेज जो है अच्छा नहीं है और हमारी कंटरी के अंदर अग्री कल्चर बेज जादा है इसलिए आप किर्शी परधान देश अपने देश को बोलते हैं जहां पर सारे के सारे लोग जितने भी होते हैं वो सारे के सारे सर्विस एक्टिविटी के उपर जादा फोकस करते हैं तो हम नोटिस करें कि कुछ ऐसे एक्जामपल है जो सर्विस सेक्टर के अंदर आते हैं जो सारे तो नहीं बताई जा सकते हैं इस पूरे के पर चैप्टर के जाएंगे जिन में से एक है टूरिजम तूरिजम आपको लगता है कि सर्विस है क्योंकि आप लोगों को बहुत समय के बाद यह चीज़े देखने की कोशिश करवाते हैं या आज आप यह कह सकते हैं कि पूरी तरीके से जीडिपी का मैं कह सकता हूं कि अकेला 40% जो हिस्सा प बिजनेसे होते हैं वो खुलते हैं उसकी वजैसे क्या क्याते हैं एक लाज सिंगल मार्किट जो बनती है टूरिजम की वेज़े से लिपा तो उसकी वज़े सेुचा उसके वहां पर खाने की जो सर्विस है बढ़े गी और उसके बाद ट्रांस्पोटेशन सर्विस है इसा वेज़ बाइब देखेंगे कि उसकी वज़े से बहुत सारी चीज़ें खुलेंगी और अगर क्या कहते हैं टूरिजम किसी भी प्लेस पर भड़ता है वेगिए टूरिजम में भी तो आप पुछी तरीके से सर्विस देने की कोशिश करते हैं माली जी किसी पर्टिकुलर प्ल और आप ये नोटिस करेंगी जो अगर कहते हैं आपका तूरिस रीजन होते हैं जहां पर लोग घूमने आते हैं जादार वह कैसे प्लेसिस होते हैं तो मेस्सिटेरियन कॉस्ट एक अच्छा एक्जामपल है जहां पर आपने बहुत सारी फिल्में शूट होते हुए देखी जहां पर मौसम सुहाना हो भारत के अंदर देखे तो आप कोई कॉस्टल डिजन दिख रहे होंगे इस्ट कॉर्ट एंड वेस्ट कॉस्ट यहां पर लोग जादा जाना पसंद करते हैं कि यहां जाद अच्छे सुहामने मौसम जो हैं लोग को देखने को मिलते हैं तो बहु एक केते हैं temperature चलेगा तो भी लोग आँ घूमने आएंगे लोग जातर बर्फ की वज़े से भी घूमने आते हैं लोग जातर दूप की वज़े से भी घूमने के लिए आते हैं तो climate किसी भी tourist के लिए attract करने वाले एक चीज हो सकती है लैंड skep outta दूसरा फ supply應該 कि मतलब यहीं हो गया है कि लोग जाते हैं जरने देखना चाहते हैं समूद्र आशायरे चीजे देखना चाहते हैं जो वहां के और दूसरा हिस्ट्री और आर्ट बहुत तगड़ा मेटर करता है क्योंकि अगर वहां पर प्राचिन चीचे हो सुन्दर नगर हो जिसका कहीं न कहीं हिस्ट्री से या किसी आर्ट से कोई चीज जुड़ी हो जैसे आप नार्दा गुफाएं बोल सकते हैं हड़ापस अबिता कि साइट से विद्वाद होगे तो इसजी होगें कि तो फ्रिंदवन हो गया इसका हिस्ट्री से कुछ लेना है ताज मेहृं के तो ऊसकी वजह से भी लोग जो हैां अट्रैक्ट होने की कोचिछ करते and then military economic मतलम्य का culture specialist हो आपकी अच्छी एकनॉमिक इसका लिंक जो है तर्शिरी एक्टिविटी से काफी हद तक मिलता जूद है लेकिन इसके अंदर आप देखें कोई तरह के से इनका काम होता है information को collect करना और देन लोगों को देना है ना तो ये थोड़ा सा अलग हो गया service से लेकिन service का part है लेकिन उससे थोड़ा सा अपर है इसमें research and development team होती है कोई तरह के से specialist knowledge के workers होते है technical skill बहुत अच्छी लोगों के पास होती है और जैसे internet service हो गई है ना internet के अंदर और भी चीज़े हो गई तो वह सारी चीज़े आप देखेंगे कि यह कोई तरह के से information share के लोग होते हैं जो service देने की कोशिश करते हैं and then last आती है जैसे आप क्यूंकि serial wise आप करम बढ़ता जा रहा है primary activity कुछ और थी secondary activity कुछ और थी tertiary कुछ और थी and quaternary कुछ थी अब last में आता है cunary activity जैसे आप पंचम क्रिया क्लाब बोलते हैं tertiary activity के बाद दो टाइप की activity बहुत important है जो कहीं न कहीं अगर आपके किसमत खराब हो तो paper के अंदर आने के chances इसके बन जाते हैं और इसको भी जान लीजीए यह होता क्या है क्युनary activity के अंदर आप यह देखने के कोशिश करेंगी जैसे आप पंचम क्रिया क्लाब बोलते हैं इसमें highest level of decision making policies के लोग होते हैं इसमें सिर्फ और सिर्फ लोग काम होता है decisions लेना इसमें बहुत बड़े बड़े लोग जो होते हैं last and 3 फैसले लेते हैं और इसके वज़े से आपके notice करें हैं कि मोजजी जैसे करना मित्रो हम किसी से काम है क्या तो यह क्याने का sense यह कि highest level of decision making policies या policy maker या कह सके कि कि किसी भी order को हां या ना करने के लिए जो वैक्ति होते हैं वो सब आपको इसके अंदर देखने के मिलेंगे कि क्विणरी activities के वहां दर और यह सबसे लास्ट अक्टिविटी यह सभी जो ग्रेटर्स घृती है ठां तो यह कि है सुवएवव शो भी एच्टीग फिन दाम आपको एंदर नियोगी अज्यों व्यू नियोगी एंदबी नियोगी डुिर दॉ प्रश्वाहे है and do comment what you want to something new and let's meet another video so this is it in this part तो लास्ट में दोस्तों अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और ये पाटशाला चानल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं तो इट पाटशाला की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सबी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और कोशिच करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगो की मदद कर पाएंगे क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जबी बढ़ेगा इंडिया तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए चानल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जै हिन जै भारत